हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसे stocks के बारे में जिनमें काफ़ी बड़ी अपडेट्स निकल के आ रही हैं, जिसमें हमारी बात होगी IRFC, RVNL, Suzlon Energy, JP Power और हम यहाँ पे और भी कुछ stocks के बारे में बात करेंगे जिनमें अगर आप यहाँ पे देखोगे तो चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा सही होते हुए नज़र आ रही हैं। तो मैं आपसे बस यही बोलना चाहूँगा कि वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिए, सो that आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब इससे पहले मैंने ऑलरेडी टाटा स्टील पर वीडियो डाली हुई है जिसमें टाटा स्टील के साथ-साथ कुछ ऐसे stocks के बारे में भी बताया है जिनमें आपको अक्टूबर मंथ में स्प्लिट देखने को मिलने वाला है। लगभग छः स्टॉक ऐसे बताए हैं, तो इस वीडियो के बाद आप जाके देख लेना, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब अगर हम यहाँ पे आज के दिन की बात करें तो आरवीएनएल में लगभग एट पार जैसी ही क्लोजिंग देखने को मिली, लगभग एक सौ सत्तर रुपये के आसपास। इसकी प्राइसिंग के बारे में ऑलरेडी हम जो स्पेसिफिक वीडियो है उसमें बात कर चुके हैं। मैं आपको डायरेक्टली न्यूज़ पर लेकर चलता हूं, जिसमें अगर आप देखोगे तो साफ-साफ आपको मेंशन होते हुए नजर आ रहा है कि Indian Railways is leading with 44 major project, यानी कि इंडियन रेलवेज के पास करीबन चवालीस, फोर्टी फोर, और ऐसा नहीं है कि ये छोटे-मोटे प्रोजेक्ट्स इसमें काउंट करेंगे, मेजर बड़े प्रोजेक्ट्स को काउंट किया गया है और वो निकल के आते हैं 44, यानी कि 44 प्रोजेक्ट, जिसकी टोटल वैल्यू अगर हम यहाँ पे देखें 6 लाख करोड़, 6 लाख करोड़ के आसपास का अमाउंट निकल के आता है। और उसके बाद जो है वो निकल के आता है रोड ट्रांसपोर्ट के पास सेकंड नंबर पर प्रोजेक्ट्स हैं जिनके पास लगभग 43 यानी कि 43 प्रोजेक्ट्स हैं, जिसका टोटल अमाउंट अगर हम देखते हैं तो 4 लाख करोड़ के आसपास निकल के आता है। यानी कि अगर आप देखोगे तो नंबर 1 पे इंडियन रेलवेज 6 लाख करोड़ के प्रोजेक्ट्स, दूसरे नंबर पर आपको देखने को मिलते हैं रोड ट्रांसपोर्ट वाले, और उसका वैल्यू निकल के आती है 4 लाख करोड़। तो आपको ये चीज़ समझ में आई होगी इस डेटा से कि आखिर इंडियन रेलवेज जो है वो यहाँ पर कितनी बड़ी मात्रा में प्रोजेक्ट्स करते हुए नज़र आ रहे हैं और आने वाले टाइम में इनमें कितनी बड़ी तेज़ी जो है वो देखने को मिल सकती है। फिर अगर हम यहाँ पे और चीज़ों के बारे में भी बात करें, ऐसे टोटल वैल्यू आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कितनी कितनी है। और the new and renewable energy ministry has just one project worth rupees twenty thousand seven seventy four crore.
Ministry of housing and urban affairs, इनके पास आठ प्रोजेक्ट हैं लगभग 79,000 करोड़ के, जिसमें कुछ बिग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स भी निकल कर आते हैं। इस न्यूज़ को बताने का मेरा मकसद बस एक ही है कि यहाँ से आपको ये समझ में आए कि आखिर जो रेलवे सेक्टर है वो कितनी ग्रोथ, अभी तो ये जो ग्रोथ आई है ना वो जस्ट स्टार्टिंग है लग रही है, यहाँ से बहुत बड़ी ग्रोथ बाकी है। और अगर बीजेपी गवर्नमेंट दोबारा से आ जाती है तो फिर डेफिनेटली ये जो सेक्टर है वो बहुत बड़ी छलांग लगाने वाला है। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था करीबन सत्तावन से साठ परसेंट के रिटर्न्स आने वाले तीन से चार महीने के अंदर मिल सकते हैं, ऐसा एक एक्सपर्ट ने बोला है। तो डेली वीडियोस आप पूरी देखोगे तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आती रहेंगी। अगले स्टॉक के बारे में बात करें तो वो है सुजलॉन एनर्जी। आज इसमें अपर सर्किट देखने को नहीं मिला, लेकिन शेयर जो अनुमान लगाया था हम लोगों ने कि तीस रुपए की क्लोजिंग देगा इस वीक में, वो यहाँ पर सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। उनतीस रुपये अस्सी पैसे तक शेयर गया है, लेकिन तीस रुपये तक नहीं जा पाया। अगर इसमें आज के दिन सर्किट लग जाता तो डेफिनेटली वो एस्टिमेट हमारा क्रॉस हो जाता, लेकिन आज की क्लोजिंग है 29.25 की, लगभग एक परसेंट की गिरावट के साथ। लेकिन इसके रिटर्न प्रोफाइल बेहतरीन है, जिसमें एक महीने में तेईस चौबीस परसेंट के रिटर्न्स, तीन महीने में सिक्सटी सेवन परसेंट के रिटर्न, छः महीने में लगभग ढाई सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स, एक साल में टू सिक्सटी सेवन परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स, दो साल में लगभग साढ़े तीन सौ, पाँच साल में लगभग फोर सेवेंटी फोर परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स आपको देखने को मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल के आई है, वो ये है, Denmark announces Wind Alliance India to boost net neutrality efforts. यानी कि डेनमार्क ने यहाँ पे अनाउंसमेंट किया है विंड अलायंस इंडिया का, जिससे जो है वो नेट न्यूट्रलिटी एफर्ट्स अब यहाँ पे बूस्ट हो सकते हैं। डब्ल्यू ए आई यानी कि विंड अलायंस इंडिया एक स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव है जो कि यहाँ से इनोवेशन को डिराइव करेगा, नॉलेज एक्सचेंज को डिराइव करेगा और इन्वेस्टमेंट को भी, जो कि विंड एनर्जी में आपको देखने को मिलेगी। और इससे न केवल सुजलॉन एनर्जी बल्कि जेपी पावर को भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। पूरी न्यूज़ अगर आप यहाँ पे पढ़ पाओगे तो आपको समझ में आएगा कि डेनमार्क ने W A I initiative announce कर दिया है, जिससे जो भी मैंने सारी चीज़ें बताई वो होंगी। साथ के साथ आपको global goal towards the net neutrality में भी बेनिफिट मिलने वाला है। ये अनाउंसमेंट डेनमार्क के एम्बेसी ने किया है इंडिया में, और यहाँ से ये जो समिट होने वाला है विंड एनर्जी इंडिया समिट, वो चेन्नई में आपको देखने को मिलेगा और उससे पहले आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं।
तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है और इस इनिशिएटिव से जो नेट न्यूट्रलिटी की बात करी जा रही है वो है यहाँ पे कार्बन न्यूट्रलिटी, यानी कि 2030 तक नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन की प्लानिंग करी जा रही है, या फिर 70% तक तो कम कर ही देंगे। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं अपने अगले स्टॉक के बारे में जो कि है जेपी पावर। जेपी पावर अगर आप यहाँ पे देखोगे ऐसा स्टॉक जिसका प्राइस कम है, लोग ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड हैं और चीज़ें भी कुछ इसमें निकल के आ रही हैं। पावर मिनिस्टर आर के सिंह का एक बयान निकल के आया है, no plan to phase out old coal fired power plants. यानी कि अभी एक न्यूज़ निकल के आई थी जिसमें बात की गई थी कि जो पुराने कोल फायर्ड पावर प्लांट है उनको हटा दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पे पावर मिनिस्ट्री की तरफ से बयान निकल के आया और काफ़ी सही बयान भी है, पॉजिटिव है कि ऐसा कोई प्लानिंग नहीं है कि हम यहाँ पे आने वाले टाइम में पुराने कोल जो प्लांट्स होंगे उनको हटा देंगे, ऐसी कोई भी प्लानिंग नहीं है। और आप यहाँ पे पूरी तरीके से पढ़ पाओगे कि उन्होंने एडिशनल चीज़ें क्या कुछ बोली हैं। लेकिन उसके बाद अगर मैं आपको एक और न्यूज़ बताऊँ तो आप यहाँ पे देख पाओगे NLC India lines up 19,200 crore capex for the upcoming thermal power plant in Odisha. यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे करीबन 19,200 करोड़ के कैपेक्स की जो प्लानिंग है वो करी जा रही है और जो आपको उड़ीसा में थर्मल पावर प्लांट्स देखने को मिल रहे हैं उसमें ये जो है वो अमाउंट यूज़ होगा। कैपेक्स का यहाँ पे मतलब होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर्स, जिसको इनिशियली लगाया जाता है और फिर वो जो खर्चा हमने किया होता है वो बाद में हमें बेनिफिट देता है, उससे प्रॉफिट भी जनरेट होती है। तो कुछ अपडेट्स निकल के आ रही थी इन सारे शेयर से रिलेटेड, मैंने आपके डाउट्स मेरे ख्याल से इस वीडियो में क्लियर कर दिए होंगे। अभी भी कुछ ऑप्शन है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर मेंशन कर सकते हो। धन्यवाद।